अब्रीबन स्वागत है आपका मेरे चैनल में और कैसे हैं आप सब मैं रोज की तरह एक नई वीडियो लेकर आज़ुकी हूं तो सबसे परिल ट्रिक है हमारी अज़वाइन को लेकर यह अज़वाइन जो होता है चोटा सा मसाला होता है और यह हमारी केचन में अवेलबल होता है और इतना चोटा होता है कि हम सोचते हैं कि यह क्या काम आता होगा लेकिन इसका बहुत काम होता है जब हम डी फ्राइज बनाते हैं समोसा कचोरी पकोड़ी या फिर पूरी तो इसमें हम अज़वान को एड़ कर देते हैं तो वह हमारे डाइजेशन में फायता करता है क्य और इसमें हमें काला नमक एड़ करना है तो ये पानी हमें उपर से पीना है यदि हम डिफ फ्राइ खाने में अजवान एड़ नहीं कर पाते हैं तो हमें बाद में ये पानी पी लेना चाहिए क्योंकि जो dip fry खाना होता है वो हमारे पेट में सहीं से पच्छ नहीं पाता है तो इसलिए हमें यह पीचिता जरूही हो जाता है या तो हम अपने खाने में ही इसा आड़ करके खाएं या पर इसका पानी बिना करती है है तो इसे हमारे रायते को लेकर तो जब हम रायता बनाते हैं बूधी का हो या किसी भी चीज का हो घीरे का हो तो उस रायते में हमें काला नमक जरूर से एड़ करना है क्योंकि काला नमक डाइज़ेशन के लिए बहुत अच्छा होता है तो दोस्तों अब अपनी से चमर से चला देते हैं और इसमें एड करेंगे हम थोरी सी काली मिर्ची का पाउडन क्योंकि काली मिर्ची जो होती है वो infection हटाने का काम करती है और हमें रायते में बहुत फाइदा पहुंचाती है और यह लिया है हमने पादीना पादीना आप जरूर से एड कीजेगा क्योंकि यह भी रायतिन के लिए अच्छा होता है और ठंड़ परतान करता है और यह पदिया मैं एक हुआ नकल पर या तयार किया है आप भी अपने घर पर पर तयार कई लगंगे तो हबने हैं और मैंने कुछ हरा धन्या पती भी डाली है तो इसे हमारा राइता बहुत अच्छा बन जाता है तो आप जरूर तो गर्मी का सीजन आ गया है, और इनमें मक्की मचर बहुत ज्यादा आते है, और यह हमारे बच्चा को बजतकी है, यसे बहूत परिसान हो जाते हैं, और उनके नींद खराब हो जाती है, क्लिए हमने एक स्वेफल रखा है तबा, और उसमें हमने दो चमच सरसू का ऑईल डाला है यदि आल ले और उसमें हमने चाड लोंग डाली है और तेज पता हमने चॉप करके डाल दिया है क्योंकि इसकी खुस्बू जो होती है वो बच्छरों को बिल्कुल पसंद नहीं होती है और हमने इसमें डाला है करी पत्ता यदि आपके पास नीम हो तो नीम भी डाल सकते हैं और हमने डाली है इसमें चाय की पत्ती और इसको हम अच्छे से जला करके इसका तेल बना लेते हैं इसमें डाला है प्यास प्यास की जो खुश्बू होती है ना वो मच्छरों को बिल्कुल भी पसंद नहीं होती है तो इसको भी तबे पर जलाएं और आपके पास लहसुन हो तो आप लहसुन भी इसके अंदर डाल सकती है इसे दीपक में डाल देती हूं और मैंने इसमें एक बत्ती भी लगा दी है तो फ्रेंड इसका जो अरोमा निकलेगा ना तो उससे मच्छर भाग जाएंगे और मच्छर दूर दूर तक नजन नहीं आएंगे एक खरीलू खास रेमेडिर लेकर रहे हैं तो हम देने लिया है एक डिस्पोजर डिपा और इसमे बेकिंग पाउडर जो एकस पार हो चुका है तो इसमें हमने थोड़ा सा ये ग्रेट किया अलू भी एड किया है क्योंकि चुणों को अलू बहुत पसंद होते हैं और ये अलू खाने के लिए आते हैं तो इसमें जो जो कैमिकल होता है वो चुणों को काफी नुक्सान इससे भी चुणों को अंदर एलर्जी होती है और इचिंग होती है और भाग जाते हैं और मैंने थोड़ी ची हल्दी और तीखी वारी लाल मिर्ची ली है जब चुए इसे खा लेते हैं तो उनके पेट में जरन होती है और वह बाहर की तरफ भागते हैं और चुटी चुट तो यह पारी प्याज को ही लेकर तो यह जो प्याज है आजकल मक्षे और मच्छों का प्रपव बढ़ गया है जब हम किछन में काम करते हैं तो वहां पर मख्याँ आ जाती है और चिपक रिप्वाग एक तो इसलिए हमें यह प्याज को काट करके रख़ देना है और इसके अं तो इससें मखी और मक् отвеч यह आइंगे क्योंकि इनकी स्मेल होती है न तो वो मक् 저 खीलों को बिल्कुल भी पसंद नहीं है तो इसलिए यह जरूर से करके रखे गा तो इससे चिपकलिया भी बिल्कुल भी नहीं आएंगी और रात को भी हमें जरूर तो इससे आपके किचन एगिया में चिपकली भी नहीं आएगी